हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मेरा नाम है विवेक और आप देख रहे हैं College Updates, जहां आपको टाइम टू टाइम सारी अपडेट प्रोवाइड की जाती है। तो देखिए, आज का जो टॉपिक है वो है NEP यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2022, जो कि आप सभी को पता होगा दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर इस साल से लागू हो चुकी है। तो इसको लेकर काफ़ी स्टूडेंट में डिबेट चल रही थी और काफ़ी स्टूडेंट इसके बारे में पूछ रहे थे, सर ये एक्चुअली है क्या, क्या उसका कुछ बेनिफिट मिलेगा या सिर्फ हमें परेशान करने के लिए इसको लागू किया गया है। तो आज की वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स में बताऊंगा कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे और आपके क्या-क्या नुकसान। वैसे नुकसान तो नहीं है, फ़ायदे ही है इसके अंदर, ठीक है, क्योंकि आपने कई वीडियोस देखी होगी, कई जगह सुना होगा, बट आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन किसी ने, मुझे लगता नहीं आपको मिली होगी। तो मैं कोशिश करूँगा कि जो इसकी जेन्युइन बात है वो आपके सामने रखूँ, ताकि आपके मन के जो भी डाउट है इसको लेकर वो सारे क्लियर हो जाए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल को पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे Telegram चैनल भी जरूर ज्वाइन करें, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे चुका हूँ। बेनिफिट ये रहेगा कि कोई भी एजुकेशन से रिलेटेड जो भी अपडेट रहता है, चाहे DU हो, एन सी वेब हो, सोल हो, आपको अपडेट मिलता रहेगा। तो देखिए, पहले तो मैं आपको बता दूँ न्यू एजुकेशन पॉलिसी है क्या। इससे पहले जो पुरानी पॉलिसी थी उसके तहत अब तक ये, ये हुआ करता था टेन प्लस टू वाली स्कीम लागू थी, बट उसको ख़त्म करके 2020 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया। वैसे 2022 में यूनिवर्सिटी ने इसको अपने यूनिवर्सिटी में इम्प्लीमेंट किया, बट 2020 में लास्ट टाइम इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। हमारी करंट की जो गवर्नमेंट है, जो हमारी प्रेजेंट की जो गवर्नमेंट है, इन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया था। इसके तहत अब जो नया पैटर्न आया है वो ये है five plus three plus three plus four. Four जो है वो आपकी ग्रेजुएशन है, ठीक है। अब इसका बेनिफिट क्या है वो आपको मैं आपको बता दूं। देखिए, इसको लाने का मकसद ये था कि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाने का यही मत, मतलब था कि जो स्टूडेंट है उनको और ज़्यादा ज्ञान मिले, मतलब उनकी जो स्टडी है उसको और बढ़ाया जाए और इसके अंदर बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। मैं तो आपको मैं बता दूं, दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर इस साल से 4 ईयर की ग्रेजुएशन इम्प्लीमेंट हो चुकी है, मतलब 4 साल की ग्रेजुएशन इस दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर इस साल से हो गई है, जिसमें सोल, रेगुलर और एनसीएफ तीनों इंक्लूड है। आने वाले टाइम पे और भी यूनिवर्सिटी जैसे इग्नू और भी यूनिवर्सिटी सेंट्रल की, प्राइवेट, उनको भी इसको इम्प्लीमेंट करना होगा, क्योंकि अगर आपको इंडिया के अंदर रहना है, अगर आपको एजुकेशन से रिलेटेड अगर बिजनेस करना है तो आपको ये पॉलिसी लागू करनी पड़ेगी, आज नहीं तो कल, ठीक है। अब इसके तहत होगा क्या वो मैं आपको बता दूं। देखिए, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर स्कूल लेवल की बात मैं नहीं कर रहा, ठीक है, अब मैं ग्रेजुएशन लेवल की बात कर लेता हूँ। तो इसके तहत क्या होगा, जो आपकी ग्रेजुएशन है वो 4 साल की हो जाएगी। अब स्टूडेंट के मन में यही बात आ रही होगी, सर 4 साल, 3 साल तो, तो हमसे, हमसे पूछो कि 3 साल कैसे पढ़ाई होती है, अब 1 साल इन्होंने और थोप दिया। तो अब मैं आपको बता दूं, चार साल का मतलब ये है कि इसके अंदर आपको एग्जिट और एंट्री दोनों ऑप्शन मिलेंगे। मतलब कि देखिए, अब तक ऐसा होता था, मान लीजिए आपने ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया, तीन साल की ग्रेजुएशन है, और मान लीजिए आप फर्स्ट ईयर आपने की और आपने पढ़ाई छोड़ दी या आप फर्स्ट ईयर में फेल हो गए, ठीक है, और अब आपका मन करा कि मुझे दोबारा से ग्रेजुएशन करनी है, तो उस उस कंडीशन में क्या होता था, जैसे आपका टाइम पीरियड ख़त्म हो जाता था, जैसे पाँच साल की ग्रेजुएशन होती है जिसमें तीन साल में आप कर सकते हो, तो पाँच साल बाद अगर आप आते हो तो आपको ग्रेजुएशन में दोबारा एडमिशन लेना पड़ता था। बट इसमें क्या रहेगा कि इसमें जो भी, जैसे आपकी फर्स्ट ईयर अगर आप करते हो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत, जैसे आपने फर्स्ट ईयर की, तो फर्स्ट ईयर करने के बाद आप चाहते हो कि अब मैं नहीं पढ़ना चाहता, तो आपको सर्टिफिकेट ऑफ बैचलर दिया जाएगा। मतलब फर्स्ट ईयर कर लोगे तो आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा अगर आप पढ़ाई छोड़ते हो, और अगर आप सेकंड ईयर करते हो तो आपको डिप्लोमा दिया जाएगा, थर्ड ईयर करते हो तो आपको डिग्री दी जाएगी। यानी फर्स्ट ईयर में सर्टिफिकेट, सेकंड ईयर में डिप्लोमा, थर्ड ईयर में डिग्री मिलेगी, ठीक है। अब इसका बेनिफिट ये है, मान लीजिए आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ाई छोड़ दी, सर्टिफिकेट आपको मिल गया, तो आप चाहे तो वहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं जहाँ से आपने स्टडी छोड़ी है। ऐसा नहीं आपको दोबारा से फर्स्ट ईयर करनी पड़ेगी। जैसे आपने फर्स्ट ईयर पास हो तो जब चाहे आपका मन हो आपने स्किप कर दी, दोबारा से आप वहीं से पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हो। तो ये इसका मतलब है एंट्री और एग्जिट वाला, इसके अंदर स्कीम मिलती है, ठीक है। अब चार साल का फंडा समझ लो, जो एक्स्ट्रा जो एक साल इसमें जोड़ा गया है उसमें आपको रिसर्च की डिग्री मिलेगी। रिसर्च मतलब मान लीजिए तीन साल की ग्रेजुएशन तो इसके अंदर है, अगर आप तीन साल करते हो, अगर आप चाहते हो कि मैं इसके आगे नहीं पढ़ना चाहता तो आपको डिग्री मिल जाएगी, बट एक साल अगर आप और पढ़ लेते हो तो ग्रेजुएट एडवांस डिग्री आपको मिलेगी। एडवांस मतलब तीन साल की ग्रेजुएशन तो मिलेगी और एक साल की आपको रिसर्च की डिग्री मिलेगी। रिसर्च मतलब आप जो जिन सब्जेक्ट को आपने पढ़ा है उनमें अच्छे से एक साल आपको और स्टडी करवा दी जाएगी। यानी इस हिसाब से आपको जो डिग्री मिलेगी, एक साल अगर आप एक्स्ट्रा करते हो तो आपको एडवांस डिग्री दी जाएगी। तो अभी तक ये होता था कि तीन साल बाद ही आपको डिग्री दे दी जाती थी, और अभी अगर आप एडमिशन लोगे दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर तो तीन साल बाद अगर आप स्टडी छोड़ते हो तो आपको तीन साल की ही डिग्री दे दी जाएगी, और एक्स्ट्रा एक साल अगर आप करना चाहते हो तो आपको फिर एडवांस डिग्री यानी रिसर्च की डिग्री दी जाएगी। तो वो आपके ऊपर है, अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं तीन साल में कर लेता हूँ, मुझे सिर्फ ग्रेजुएशन करनी है, तो आप कर सकते हो, वो आपका मन है। यानी ये जो एक साल जोड़ा गया है ये ऑप्शनल है एक तरीके से, ठीक है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन, सर इसके बेनिफिट क्या होंगे? तो देखिए, सरकार ने ये सोचा है जो एक साल जोड़ा गया है इसका बेनिफिट स्टूडेंट को ऐसे मिलेगा कि उसमें हम एक्स्ट्रा चीज़ें उन्हें सिखाएंगे, जैसे आप इंटर्नशिप हो गया आपका, और मान लीजिए कोई स्टूडेंट अगर ग्रेजुएशन करके निकलता है तो वो एकदम मार्केट में जाता है। मान लीजिए जैसे आप ग्रेजुएशन आपने कर ली और आप बाहर निकल गए, आप जॉब के लिए जाओगे तो आपके स्किल्स तो है नहीं, आप किस तरीके से फेस करोगे। तो जो एक साल के अंदर आपको इसी चीज़ के ट्रेन किया जाएगा।
मतलब कुल मिला के बात यह है, जो एक्स्ट्रा एक साल जो जोड़े गए हैं इसका बेनिफिट सिर्फ यही है कि आपको इसके तहत एक रिसर्च यानी एक एडवांस डिग्री प्लस कर दी जाती है। अगर आप तीन साल करके अगर छोड़ना चाहो तो आपको पहले की तरह जो अभी डिग्री मिलती आ रही है वो मिल जाएगी। बाकी अगर आप चार साल करते हो तो इसके तहत आपको एक एडवांस लेवल की डिग्री दी जाएगी, वो तो मिलेगी, उसके साथ एक और सर्टिफिकेट आपको दे दिया जाएगा। तो कुल मिला के चार साल करने का बेनिफिट यही रहता है स्टूडेंट को कि एक तो सीखने को बहुत मिलता है, सीखने को ऐसे मिलेगा। देखिए यूनिवर्सिटी पागल नहीं है कि एक साल आपको दे रही है और आप भी उन्हें दे रहे हैं तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, बहुत कुछ मिलेगा, ठीक है। तो ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो फोर ईयर की ग्रेजुएशन की गई है, DU SOL में भी हो गई है और दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर भी हो गई है, इसका बेनिफिट यही है कि एक तो इसमें आप फर्स्ट ईयर करके छोड़ सकते हो, पास हो गए तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, सेकंड ईयर कर करके छोड़ते तो आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, थर्ड ईयर अगर करके छोड़ते हो तो आपको पहले की तरह डिग्री मिलेगी, और अगर फोर्थ मतलब चौथी साल अगर कंप्लीट करते हो तो आपको एडवांस डिग्री दी जाएगी। मतलब आप सोच सकते हो एडवांस का मतलब क्या होता है, मतलब उससे आगे का लेवल, आपने एक साल ज़्यादा पढ़ाई की है, मतलब आपको और ज़्यादा ज्ञान हो गया उन सब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात इसके नुकसान क्या है। देखिए नुकसान ये है कि पहला स्टूडेंट के मन में जो अभी भ्रम जा चुका है उस उस भ्रम को तो हम निकाल नहीं सकते, कोशिश कर सकते हैं कि उसको हम कम करें। मैं बस यही कहूँगा कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत ऐसा कुछ नहीं है कि आपको कोई घाटा होगा, फ़ायदा ही होगा, नुकसान इसके अंदर नहीं है इतना, ठीक है। इसको थोड़ा सा इन्होंने एक साल जोड़ के स्टूडेंट को ये कर दिया है कि स्टूडेंट परेशान हो गया, वो सोच रहा है कि हम इग्नू चले जाए। तो देखिए आप इग्नू जाओ या कहीं जाओ, जब ये लागू होना स्टार्ट हो गई है तो इस साल इग्नू में नहीं, अगले साल हो जाएगी, है ना। तो लागू तो ये होगी। बाकी जो ये एक साल जोड़ा गया है ये आपका मन है, अगर आप करना चाहते हो चार साल तो कर सकते हो, वरना तीन साल करके छोड़ दो, डिग्री आपको मिल जाएगी। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2022 में यही बोला गया है। अगर आप चार साल कंप्लीट करते हो तो आपको रिसर्च की उपाधि मिलती है, यानी रिसर्च की डिग्री यानी एडवांस डिग्री आपको दी जाती है। अब आपके ऊपर है, आप सिर्फ सिंपल डिग्री लेना चाहते हो जो मैंने भी ली है और बाकी स्टूडेंट ने भी ली, क्योंकि हमारे टाइम पे तो थी नहीं, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि मैं नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत एक एडवांस डिग्री लूँ, मुझे एक साल एक्स्ट्रा मिले, एक्स्ट्रा एक्टिविटी करने को मिले, तो वो आप कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। तो अभी तक क्या था, अभी तक डिप्लोमा सर्टिफिकेट का कोई कुछ नहीं मिलता था, बट अब आपको मिलेगा। फर्स्ट ईयर किया सर्टिफिकेट और बैचलर आप माने जाओगे, सेकंड ईयर किया डिप्लोमा और बैचलर माने जाओगे, फाइनल ईयर थर्ड ईयर किया तो आप बैचलर ऑफ डिग्री माने जाओगे, और फोर ईयर किया तो एडवांस डिग्री और बैचलर माने जाओगे। तो वो आपके ऊपर है कि किस तरीके से आप इसको फेस करते हो, ठीक है। बाकी फोर ईयर की जो ग्रेजुएशन है वो ऐसी नहीं है कि आपको कोई परेशानी होगी। बाकी मैं यही कहूँगा स्टूडेंट से कि आप DU SOL में आ सकते हो। ऐसा नहीं है कि इसके तहत आप सोच रहे हो कि मैं इग्नू चाहिए चले जाओ। बाकी अगर कोई भी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आती है तो गवर्नमेंट इसीलिए इसे इंट्रोड्यूस करती है कि आने वाले टाइम पे उसी के तहत सिस्टम को चेंज कर दिया जाता है। अभी जो चार ईयर की जो ग्रेजुएशन रहेगी वो आने वाले टाइम पे आपको काफ़ी चीज़ों में देखने को मिलेगी, हो सकता है जॉब्स में भी देखने को मिले, ठीक है। तो समय के साथ बदलना चाहिए और ये बदलाव जब लागू हुआ है तो धीरे धीरे करके पूरी यूनिवर्सिटी में लागू हो जाएगा। ये नहीं है कि DU के अंदर लागू होगा। DU एशिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है और बाहर से स्टूडेंट पढ़ने आते हैं और बाकी यूनिवर्सिटी तो इनसे काफ़ी छोटी है। तो जब DU में लागू हो गया है तो आने वाले टाइम पे हर यूनिवर्सिटी में लागू होगा, ठीक है। तो ये है न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 वैसे से कहते हैं 2022 में इंप्लीमेंट की गई है। 4 year graduation क्या था मैंने सारा वहम निकाल दिया। बाकी इस साल से सोल के स्टूडेंट को असाइनमेंट भी मिलेंगे ऐसा बोला गया है, ठीक है। बाकी ये लागू हो चुकी है। इसके तहत फर्स्ट सेमेस्टर में आपको 5 सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे। जब पहले तो 4 मिलता था, 5 पढ़ने को मिलेंगे क्योंकि एक सब्जेक्ट बढ़ा दिया गया है। और अगर आप 4 ईयर कंप्लीट करते हो तो आपको काफ़ी बेनिफिट आपको आगे देखने को मिल सकता है, मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि देखिए फ्यूचर किसी ने नहीं देखा, ठीक है। तो अभी इसे इम्प्लीमेंट कर दिया गया है दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर, अब देखते हैं कितना कामयाब होता है। बाकी ये वीडियो थी इससे related 4 year graduation plan. Video कैसी लगी वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you so much.